हेलो बच्चो मैं हूँ सचिन और आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे जहां हम लोग देख रहे हैं C++ का पोग्राम और आज भी हम एक पोग्राम करने वाले हैं जिसमें कि मैं आपसे कहूंगा कि आप अपना नाम 10 बार प्रिंट करिए या तो सबसे पहले हमेशा की तरह यहाँ पे header file को include कर दूँगा सबसे पहला header file जो है हमारा वो है iostream.h उसके बाद next header file जो है वो है आपका koneo.h तो उसको भी चलिए include कर देते हैं हम लोग उसके बाद यहाँ से हमारा main function चलो हो जाएगा void main bracket open close curly bracket और उसके बाद में एक function यूज़ करते हैं जिससे हमारा output का screen जो होता वो clear होता है CLR SCR function उसके बाद यहाँ पे मैं use करने वाला हूँ for loop कोई भी loop चाहे आप for loop यूज़ करिए while loop यूज़ करिए या फिर आप do while यू का initialization variable चाहिए होता है उसके बाद में test condition मतलब की हम लोग loop कब तक करना है वो check करने के लिए condition देते हैं और उसके बाद update variable that means increment या फिर decrement operator हम लोग use करते हैं ताकि जो भी हमारा initialization वाला variable होता है जिसको control variable भी बोला जाता है उसका value हम बढ़ा सके या फिर update कर सके ताकि जो भ भी condition के उपर depend करता है कि आप बढ़ाना चाहते या घटाना चाहते ठीक है तो four loop का कुछ इस प्रकार से use किया जाता है देखे four उसके बाद में यहाँ पर एक variable मैं declare कर रहा हूं इसके अंदर में हम declare कर सकते variable int i और i का जो value होगा वो मैं रख रहा हूँ one तो यह हो गया हमार का insulation variable इसे हम control variable भी कह सकते हैं और उसके बाद अब हम लोग condition देने वाले हैं तो condition यहाँ पर हमारा है कि i का value अगर less than और equal to 10 होता है तब तो यह loop होगा otherwise यह loop नहीं होगा that means इसके अंदर में जो code लिखेंगे वो repeat होगा otherwise यह repeat नहीं होगा और उसके बाद अब i का value बढ़ान है हम लोगों को तुसके लिए मैं यहाँ पर increment operator यूज कर रहा हूँ i++ से क्या होगा जैसे कि अभी i का value 1 है एक बार loop होने के बाद में वो 2 हो जाएगा फिर 3, 4, 5 कब तक चलेगा loop हमारा 10 बार चलेगा क्योंकि यहाँ पर हम लोगोंने condition दिया है कि इसको loop करना है कि जब त अब यह curly bracket open और close होता है जिसे हम body of the loop कहते हैं और इसके अंदर में जो भी code लिखेंगे यह 10 बार repeat होगा 10 बार execute होगा तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ C out और जैसा कि मैंने कहा था कि आपका नाम या मेरा नाम 10 बार आपको print करना है output box में तो यहाँ पर मैं अपना नाम print कर रहा हूँ आप program बनाईएगा तो आप अपना नाम print करिएगा मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ my name is Sachin Sarma और उसके बाद इसको मैं बंद कर देता हूँ ऐसे ठीक है और फिर यहाँ पर end line लिखता हूँ ताकि इसका line यहाँ पर खतम होता के line और next यहाँ पर output screen को रोगने के लिए मैं यहाँ पर get ch का use कर रहा हूँ get ch एक function है और उसके बाद अब यह main function को मैं बंद कर रहा हूँ अब हम इसको compile करेंगे control f9 compile के लिए एक error दिखा रहा है यहाँ पर error क्यों दिखा रहा है अच्छा c out लिखना था यहाँ पर मैंने c out नहीं लिखा था टी छुट गया था मेरा अब फिर से compile करते control f9 देखिए यहाँ पर dash bar यह print हो रहा है और यहाँ पर अगर मैं आई भी लिख दूँ तो यह one two three four इस प्रकार से number भी आएगा क्योंकि i का value क्या हो रहा है बढ़ रहा है थोड़ा से इस सहा इस पेस दे देता हूं मैं अभी मैं control f9 दबाऊंगा तो देखिए one two three four five six seven eight nine ten ठीके बच्चे अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो और आप लोगों को यह program समझ में आया हो तो इस वीडियो को like करिए मेरे चैनल को subscribe करिया और हो सके तो अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को share करना मत बूलिएगा